राजदारी जैपुर से ख़बर सामना रही है जहाँ पर जैपुर के अंदर एक रुपए में भोजन मिलता हो नजर आने वाला है जहाँ ही किसके द्वारा है कैसे है और एक रुपए में आके क्या क्या आपको मिलता हो नजर आएगा सिदर उब्रोत रहेंगे हमारे इस रिपोर्ट से जबर में पहली बार लोगों को एक रुपए में बोजन मिलने चाह रहा है इसके लिए कालवार रोड स्तेथ हातोज में स्वाबिमान भोज की शिरुवात की गई है राजजे राजजे बीच निगम लिमिटेट के अध्यक्ष धीरज गूजर ने बोजशाला का फीता काटर के उखाटन किया धीरज गूजर ने कहा कि जबाहर फांडिशन की ओर से यह अच्छी पहल की गई है जरुरत बंदों को एक रुपए में भोजन मिले इस से अची बात कुछ और नहीं हो सकती यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि भोजशाला में हर देन करीब 500 लोग खाना खा सकी है समाथ से भी विजू जुजर नवाला की ओड़ से स्वाबिमान भोज के स्थापना की गई वर्दमान में अजमेर, भीलवाडा, बासवाडा में स्वाबिमान भोज संचालित है और जैपुर में चौती इकाई को प्रारम किया गया कारिगरमी कॉंग्रेस निताग गुपाल बिटाया, राज्यमंद्री राम सिंग्राव, महिश शर्मा, ब्लॉग कॉंग्रेस अध्याग शशोक शर्मा, हातोज धाम आचारे, बाल मुकंद आचारे और अभिनेतरी सुश्री कीर्टी जोटी चाहिए अन्यकाई लोग उपस दिनते हैं आप लोगों ने बहुत बहुत प्यार किया है, रुकाईभी से पहले विधानसभा रोडशो पे, बहुत बहुत अच्छा लगा था, मैं आप भारी रश्मीश जी, करुण जी, दिजू जी शिवाला जी की, मुझे हाँ गुला कर उन्होंने इतना सम्मार और इतना अभार अच्छा रोड़ा के अच्छा सक्ष्टी के चलते हैं, आज इस विधानसभा सेत्र में, एलन जी गुरुप के द्वारा, अपना सामाजिक सपरोकार निभाते हुए, जो सवाबिमान रसोई का उत्गाटन हुआ है, उसमें हम सब लोग साक्षी बने हैं, और हनुमान जी मा प्राज शुरू किया गया पहला प्रियास है इस प्रियास के लिए में जवार फॉंडर्शन के मात्यम से लेंजे गुरुप को रिजू जुन वाला जी को और अजीश जी को बहुत बहुत तन्यवाद और साधुवाद देता हूं और खास करके हमारे मित्र और राजस्तान सरक करके मंतरी लाल चन कटारेजी ने जो इच्छा सक्ति दिखाई उसी का प्रणाम है कि उनके विदान सभा सेंद्र में यह कारे प्रारंगों पाया कि चलती रहेगी जब तक लोग भोजन करते रहेंगे तब तक रुसु चलती रहेगी प्लाज देश्वतने की तमाह बड़ी यूसाइडी के साथ नमस्तार